हेलो फ्रेंड, आज बनाएंगे बहुत ही हल्का फुल्का सा नाश्ता और इसके साथ साथ चटनी भी बहुत ही टेस्टी बनाने वाले हैं, जो कि बहुत टेस्टी बनने वाली है और झटपट से ये बनकर रेडी हो जाती है। इसको हम ना एक कप सूजी से बनाकर इसको तैयार करने वाले हैं। Poha आप डाल सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, ऑप्शन के लिए रखा है। अगर आपके पास सूजी नहीं है तो poha भी डाल सकते हो। उसके बाद लेंगे मिक्सर जार और मिक्सर जार में इधर हम सूजी डाल देंगे आधा कटोरी भरकर। उसके बाद आधा कटोरी दही डालेंगे और आधा कटोरी भरकर इसमें पानी डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें एक चम्मच भरकर कुकिंग ऑयल। आप देख सकते हो इससे नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। उसके बाद ढक्कन लगा के इसको हमें पीस लेना है। इधर पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। उसके बाद एक बाउल लेंगे और बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद बाउल में हम डालेंगे इधर टमाटर एक बारीक कटा हुआ, इसके सीड्स वगैरह निकाल लेंगे, उसके बाद डालेंगे। उसके बाद इधर लिए शिमला मिर्च बारीक कटी हुई दो चम्मच भरकर। उसके बाद डालेंगे ग्रीन चिली दो से तीन बारीक कटी हुई। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से इसके साथ मिक्स कर देंगे। वेजिटेबल से आप नाश्ता बना रहे हो तो बहुत ही हेल्दी होने वाला है ये नाश्ता और बहुत ही डिफरेंट तरीके से इसको बनाकर तैयार करने वाले हैं। कंसिस्टेंसी आप इसकी देख सकते हो, इस तरीके की रखनी है। उसके बाद एक चौथाई चम्मच इसमें साबुत जीरा डालेंगे। उसके बाद इसमें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक पेपर थोड़ा सा। उसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही कम मसाले इसमें पड़ने वाले हैं, इसमें बहुत ही कम पड़ते हैं, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पड़ते हैं मसाले। उसके बाद सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद लास्ट में डालेंगे इसमें सोडा, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, जैसे मीठा सोडा। आप इसकी जगह पे इनो का भी यूज कर सकते हो, थोड़ा सा ही डालना है। उसके बाद मिक्स कर देना है। उसके बाद लेंगे केक टिन। आप थाली में भी बना सकते हो इसको अगर आपके पास है तो। उसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे ऑयल से ताकि ये चिपके ना और इजीली निकल जाए। उसके बाद जो बुक होती है ना या कापी, उसका जो पैड होता है ना हार्ड वाला, वो उसको काट के निकाल लेंगे, उसको बीच में सेंटर में रख देंगे। इसकी जगह पे आप ना जैसे प्लेट है आपके पास तो प्लेट भी ले सकते हो। उसके बाद जो बैटर बनाया था उसको हमें डाल देना है आधे आधे पोर्शन में, इस तरीके से। थोड़ा इधर से डाल देंगे और थोड़ा इधर से डालेंगे। एक साइज़ का ही डालना है, ऐसा नहीं मोटा पतला हो जाए, इससे पहले ऐसे अच्छे से डाल देंगे। इधर सेट कर लिया है अच्छे से। अभी इसकी स्टीम लगा लेते हैं। अगर आपके पास स्टीमर है तो स्टीमर में भी बना सकते हो। उसके बाद कढ़ाई लेंगे, इसमें पानी गर्म कर लेंगे। उसके बाद एक स्टैंड रख देंगे इसमें बीच में। उसके बाद जो केक टिन तैयार की है इसको इसके ऊपर रख देंगे। ऊपर से थोड़ा सा रेड चिली पाउडर इसमें डाल देंगे। आप चाहो तो जीरे का पाउडर या फिर गरम मसाला या चाट मसाला पाउडर डाल सकते हो।
इधर हमने रेड मिर्ची पाउडर हल्का हल्का ऊपर से डाल दिया है और उसके बाद इसको हमें लिड लगा के ढक देंगे। सात से आठ मिनट के लिए लिड लगा के ढकेंगे और इसको हमें गैस को मीडियम फ्लेम पे करके पका लेना है। इधर सात से आठ मिनट हो गई हैं, आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर आया हुआ है और लिड को हटा देते हैं और इसे चेक कर लेते हैं। गैस को कर देंगे ऑफ। उसके बाद इसको निकाल लेंगे बाहर। बाहर निकालने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक चटनी बना लेते हैं इसके लिए। उसके बाद मिक्सर जार लेंगे, उसके बाद लेंगे पीनट, इसकी रोस्टेड थोड़ी सी पीनट लेनी है। उसके बाद अदरक लेंगे थोड़ी सी, दो ग्रीन चिली डाल देंगे इसमें। उसके बाद थोड़े से लहसुन डालेंगे, छः से सात लहसुन की कली इसमें डाल देंगे। उसके बाद थोड़ा सा नींबू का रस इसमें डालेंगे, अगर नींबू का रस नहीं है तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। उसके बाद थोड़ी सी इसमें हमें चना दाल लेनी है, भिगो के रख दी थी, दो से तीन चम्मच भरकर इसको अच्छे से भिगो देना है। उसके बाद इसमें डाल देना है। उसके बाद थोड़ा सा इसमें तीन से चार चम्मच भरकर पानी डालेंगे और टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। अभी ढक्कन लगा के इसे पीस लेंगे। यह चटनी बनकर रेडी हो चुकी है, आप देख सकते हो। इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें तड़का लगाएंगे, बहुत ही अच्छा सा ऑयल डालेंगे। उसके बाद जीरा और उसके बाद राई थोड़ा सा और साबुत रेड चिल्ली डालेंगे और करी पत्ता डाल के इसमें तड़का लगा लेंगे, बहुत ही अच्छा। और सफ़ेद तिल डाल देंगे। इधर चटनी बनकर रेडी हो चुकी है और अभी इस ठंडा हो चुका है नाश्ता, इसको बाहर निकाल लेते हैं। अभी दे-, आप देख सकते हो जो पैड रखा था वो एकदम से स्पेस में और साबुत निकला है, बिल्कुल भी टूटा नहीं है। उसके बाद एक थाली लेंगे और इनको इस तरीके से पलट देंगे। बहुत ही इजी तरीके से ये निकल जाते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आता है। आप हल्का सा थोड़ा सा हाथ से डिप डिप करेंगे और ऐसे निकल जाएगा ये नाश्ता। आप देख सकते हो केक टिन बिल्कुल साफ़ है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है ये। उसके बाद इनको सीधा कर देंगे। बहुत ही स्पंजी सा और एकदम सॉफ्ट सा हल्का फुल्का सा नाश्ता बनता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा ये नाश्ता। उसके बाद इनको सीधा करके इनके हमें पीसेस कट करने हैं। पीसेस आप अपने पसंद के कट कर सकते हो। थोड़े से पतले पतले इस तरीके से पीसेस कट करेंगे। आप चाहो तो इन्हें फ्राई करके भी खा सकते हो या फिर इसी तरीके से भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगेगा, आप इस तरीके से भी खा सकते हो। इधर हमने सारे पीस कट करके रख लिए हैं थाली में, आप देख सकते हो चटनी के साथ। आप जिनको भी दीजिए, आप इस तरीके से सर्व करिए चटनी के साथ, तो बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता लगने वाला है। अगर आपको हमारी थोड़ी सी भी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank for watching, मिलते हैं आपको।